नमस्कार, एक बार हम फिर से स्वागत करते हैं आपका दोस्तों। आज हम लोग बात करने वाले एक छोटी सी टॉपिक के बारे में, बड़ी जबरदस्त टॉपिक है, बहुत बड़ा कंफ्यूजन है भाई, बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। What is the difference between email and Gmail, what is the difference between email and Gmail. ये हमारे लाइफ का सबसे बड़ा कंफ्यूजिंग पार्ट है। तो इस कंफ्यूजिंग पार्ट को दोस्तों आज हम करेंगे कंप्लीट। यहां पे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि हमारा ईमेल क्या है, gmail क्या है, ईमेल कैसे यूज करते हैं, gmail कैसे यूज करते हैं, क्या कौन कैसे है, सारे बातों को हम लोग ध्यान में रखते हुए कंप्लीट छोटे से वीडियो को हम लोग वॉच करेंगे दोस्तों। तो आप लोग कहीं मत जाइएगा, बने रहिए लास्ट तक दोस्तों। तो मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं unique online guru channel. तो दोस्तों कुछ अच्छा सीखते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं डिफरेंस बिटवीन ईमेल और gmail की। किसकी बात करने वाले हैं? फिर सुनिए, फिर से एक बार, एक बार और, एक बार और। हम लोग बात करने वाले हैं डिफरेंस बिटवीन ईमेल और gmail की। अगर हम बात करें ईमेल की, किसकी बात करें? ईमेल की बात करें तो ईमेल हमारा क्या है? ये इलेक्ट्रॉनिक मेल है। ध्यान से हमारी बात समझ लीजिए, क्या है ये? ये एक इलेक्ट्रॉनिक मेल है, जो इलेक्ट्रॉनिक मैसेज कह सकते हैं हम लोग। यानी ये हमारा एक प्रकार का सिर्फ सर्विस प्रोवाइडर है। क्या है भाई? सर्विस प्रोवाइडर है। जैसे बात करें, अभी हमारी बात ध्यान समझ लीजिए, आप लोग बहुत अच्छे समझ में आने वाला है, ठीक है। ये क्या है? हमारा सर्विस प्रोवाइडर है। लेकिन अगर हम लोग बात करें किसकी, gmail की बात करें, किसकी बात करें हम लोग, जिस पे हम लोग मेल भेज सकते हैं, इसको हम लोग सर्विस प्रोवाइडर नहीं कहेंगे, इसको हम लोग कहेंगे एक यूज टू सेंड और रिसीव मेल। क्या कहेंगे? यूज टू सेंड और रिसीव मेल। अगर इसी के अंदर हम लोग बात कर लें gmail की, किसकी बात कर लें? gmail की बात कर लें, तो जी का मतलब होता है गूगल और मेल तो आप लोग जानते ही हो। तो gmail की हम बात अगर कर लें तो गूगल में, अब गूगल क्या है? गूगल हमारा एक सर्विस प्रोवाइडर है। क्या है भाई? सर्विस प्रोवाइड करता है। एक हमारी कंपनी है, ये क्या है? एक हमारी ये कंपनी है जो सर्विस प्रोवाइड करती है भाई। यह एक क्या है? हमारी कंपनी है जो सर्विस प्रोवाइड करती है। इसी तरीके से गूगल की बात छोड़ दीजिए, आपने सुना होगा एट द रेट yahoo, फिर और सुना होगा एट द रेट हॉटमेल, ठीक है, और एट द रेट जी मेल का नाम तो आपने सुना ही होगा। तो इन तीनों कंपनियों के बारे में बात कर लें, लेकिन अगर हम मेल की बात कर लें, किसकी बात कर लें, ईमेल की बात कर लें, तो इन तीनों में और मेल में क्या डिफरेंस है, हम बस यही बताने आप लोगों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं। एक्चुअली में क्या डिफरेंस है ईमेल और gmail में क्या डिफरेंस होता है दोस्तों, कि ईमेल जो होता है वो हमारा क्या होता है, एक सर्विस प्रो, एक हमारा जो है एक बनाया गया नेटवर्क है। फॉर एग्जांपल की बात करें तो बहुत अच्छा एग्जांपल मैं आप लोगों को दूं अगर, तो एक हमारे क्या होता है नेटवर्क, क्या होता है नेटवर्क होता है। नेटवर्क होता है कि नहीं होता है भाई, नेटवर्क होता है कि नहीं होता है। लेकिन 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 सिम की बात अगर हम लोग कर लें, सिम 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 जानते हैं ना, जो हम लोग सिम यूज करते हैं अपने फोन में किसी से बात करने के लिए, कोई आ, हम लोगों का जो रिलेशन बनाने के लिए, तो हम लोग कोई एक सिम यूज करते हैं ना। तो सिम की बात कर ले और नेटवर्क की बात कर ले तो what is the difference between SIM and network, then you can find it what is the difference between email and Gmail. तो दोस्तों मैं बता रहा हूं आप लोगों को कि ईमेल और gmail क्या होता है। तो अगर हम किसी सिम की बात कर लें या फिर बात कर लें नेटवर्क की, किसकी बात कर लें, नेटवर्क की, तो नेटवर्क हमारा क्या होता है, नेटवर्क की अगर हम बात करें तो नेटवर्क के माध्यम से हम किसी भी सिम पे बात कर सकते हैं। बात को समझिए, हमारा क्या कर सकते हैं, एक नेटवर्क के माध्यम से किसी भी सिम पे बात कर सकते हैं। अगर आप एयरटेल की सिम चलाते हो, मैं जियो का सिम चलाता हूं, रिलायंस का सिम चलाता है कोई बंदा, वोडाफोन, कोई भी जो तमाम प्रकार के आते हैं हमारे सिम यूज कर रहा है, लेकिन नेटवर्क तो सेम है ना, नेटवर्क तो सेम है, रेड वेव, रेड वेव तो हमारा रेडियो वेव तो सेम है ना, सबका एक पर्टिकुलर होता है नेटवर्क, लेकिन अलग अलग सिम हम लोग यूज करते हैं। तो हमारा मेल जो है ये एक पर्टिकुलर है, लेकिन ये इसके क्या है, सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है, जो एक ऐप के माध्यम से क्या करते हैं, एक ऐप के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट आपको एक बना क्रिएट आईडी करने का मौका देता है, और उस आईडी के माध्यम से आपको 15 जीबी स्पेस भी देता है। 15 जीबी स्पेस तक आप अपने डॉक्यूमेंट अटैच कर लो, किसी को मैसेज सेंड कर लो, कहीं से रिसीव कर सकते हो, सारे ऑप्शंस आप लोगों को खोल लेता है। ये सारे ऑप्शंस क्या करता है, ये खोल के रख देता है। तो ये हमारा होता है ईमेल। अगर हम बात करें इसी तरीके से दूसरे प्रोवाइडर की, तो gmail की जगह याहू मेल, हॉट मेल की बात कर लें, तो ये सारे मेल्स भी हमारे क्या होते हैं, कंपनी के सर्विस प्रोवाइडर है दोस्तों। लेकिन हमारा ईमेल क्या है, email is the most important, जो हमारे मैसेज को सेंड करता है और रिसीव करता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। अगर आप लोगों को बात समझ में आ गई हो तो मैं आपको बताऊं, आपको अगर सुझाव देना चाहते हैं, कुछ हमें सिखाना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करिए, मैं आपके कमेंट का वेट करता हूं दोस्तों। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।